हेलो फ्रेंड्स, ये केजी फर्स्ट के लिए लिखी गई Teacher's Diary का फ्रंट पेज है। यहाँ पर वही आपका नाम, आपका क्वालिफिकेशन क्या, डेजिग्नेशन क्या है ना, ये सब यहाँ पर मेंशन किया कि कितने वर्ष से आप काम कर रहे हैं, क्या आपकी पोस्ट है। ओके, वो यहाँ पर फर्स्ट पेज पर मेंशन है। अब स्टार्ट है यहाँ से डायरी, सेवन सेवन डेज़ के लिए लिखी हुई डायरी है ये, ठीक है। तो इसमें भी ये सिक्स, ट्वेल्व से सेवनटीन, ये देखिए इंग्लिश में क्या क्या करवाया जाएगा, ओरल क्या रहेगा और रिटर्न क्या रहेगा, वो यहाँ पर बताया गया है। हिंदी में क्या रहेगा केजी फर्स्ट में, और मैथ्स में क्या करवाया जाएगा वो यहाँ पर लिखा गया है, देखिए, ठीक है। बैकवर्ड काउंटिंग है यहाँ पर बताई गई है जीके में, इस तरह से उसको लिखा गया है। यहाँ पर ये क्या है, पार्ट ऑफ बॉडी बताए गए हैं, देखिए इसके बारे में लिखा गया है। फिर नेक्स्ट सेवन डेज के लिए है ये इंग्लिश में ए टू जेड अल्फ़ाबेट है ये, vowel A E I O U के बारे में बताया जाएगा, ठीक है ना। ए वॉवेल साउंड वाले वर्ड यहाँ पर लिख दिए गए हैं। ओके, हिंदी में क्या रहेगा ओरल, क्या रहेगा रिटर्न, वो यहाँ पर लिखा गया है। फिर बताया गया है कि दो अक्षर वाले शब्दों को जोड़कर लिखने का अभ्यास करवाया जाएगा, ये इस तरह से। मैथ्स में ओरल रिटर्न क्या रहेगा उसके बारे में यहाँ पर लिखा गया है। फिर बच्चों को काउंटिंग सिखाई जाएगी, तो इस तरह से बताया गया है कि इस तरह से कुछ ड्रॉ किया जाएगा बोर्ड पर और उनको काउंट करना, फ्लावर कितने फ्लावर काउंट करके लिखेंगे या कितनी लीव हैं, तो इस तरह से बताया गया, उसके बारे में यहाँ लिखा गया है। जीके में है ये कन्वर्सेशन, क्वेश्चन आंसर पूछे जाएँगे उनसे, क्वेश्चन किए जाएँगे, वो आंसर देंगे, उसके बारे में लिखा गया है। ओके, फिर ये नेक्स्ट सेवन डेज के लिए है डायरी, देखिए आप, वॉवेल वर्ड्स के बारे में ही है, बच्चों को प्रैक्टिस और अच्छे से कराई जाएगी। हिंदी में आ से आहा तक और व्यंजन का से ज्ञा तक उसका जानकारी दी जाएगी, अभिनय करके उनको सिखाया जाएगा, वो लिखा गया है।
देखिए आप इस तरह से आप भी लिख सकते हैं डायरी। ये देखिए क्लास टेस्ट भी हुए होते रहते हैं तो उनके रिवीजन के बारे में लिख दिया गया है। नंबर्स नेम की भी प्रैक्टिस करवाई जाएगी, वन टू एट नाइन इस तरह से, तो उनकी स्पेलिंग लिखी गई है, उनको वो भी सिखाया जाएगा। ओके, आगे का पार्ट आपको नेक्स्ट वीडियो में मिल जाएगा। Thank you.